यह वीडियो एमे ग्रूप के बिहाफ पर बनाई गई है एमे ग्रूप के दो ब्रांचेस हैं एमे टेक्नोलोजी इन एजुकेशन एक्सपर्ट्स और जो यह सर्वेसेज प्रवाइड करती हैं स्कीलिस्ट यहां दी गई है इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे अबाउट एंटिक विदाउट केट अगर आप गेट का एक्जाम नहीं दे पाए हैं किसी फी रीजन के विज़ा से या फिर आपको नहीं रगता कि आपका गेट का स्कूर अप्टू दिमाग होगा कि आपको एक अच्छा रेपिटेटेट कॉलेज मिल पाए तो उस केस में आपको अभी लूज नहीं करनी चाहिए बिकरज अभी भी बहुत सारे आप्शिन्स हैं बहुत सारी इसी इनिवर्स्टीज हैं ऐसे कॉलेजेश हैं जो अपने अलग से एक एक्जाम करवाती हैं तिल दू मांथ आप में जूम यह नाम है उन इंस्टिट्ट्स का यह उन कालेजिस्ट का जो एक नॉन गेट एंटर्स एक्जाम कंड़ाती हैं साइब बेसाइड उनकी प्रोसीजर सेलेक्शन प्रोसीजर भी दे गये हैं और उनकी अफिशल साइट के लिंक भी दे गये हैं जैसे बिट्स पिलानी है वो इन टेस्ट कंड़ाती है इन दे मांथ जून या जवालनाल लहरो युनिवर्सटी है वो जी अन्यों एंटर्स एक्जाम कंड़ाती है इन दे मांथ आफ मे जो फॉलु अप बाइ इंटर्व्यू गुरुगोविद शिंग एंद प्रस्ति युनिवर्सटी डेली वो एक एक कंड़ाती है रिकिकीट कंड़ाती है या इंटर्वनिक मेर्षाम कंड़ाती मांथ यंद ने दे मांथ में याय इनदर्वस एंस्ट्यूटर जो आपना इक्जाम कंड़ाती है इन दे मां एप जुन तू आइप आफ एक्जाम्स होते हैं, अब्चेक्ट टाइप होते हैं, अधर बेस्ट अन इंजिनेरिंग ब्लॉग बागरांड जो कंप्यूटर साइंस के स्टुनेंट्स हैं, उनके लिए जो सेकंड टेस्ट होता हैं, उसमें C और C प्लास की कॉश्शन्स होते हैं इन इंडनेशनलिशनलिशीट आफ सेक्ड़नोस्ट टेक्टिजूलोजी अपना आलग से करव्लग आनेशनलिशीनलॉटर आउर्ट एंस यूज नग से कशपैस बूपनेचन्थनेटर आप दानेशनलिश्ट एपिडशनीटर आंड़निश्ट लिए जो अपना एक्जाम्स प करवाते हैं in the month of June and again अगर आपको एक्जाम क्रियर हो जाता है then there will be an interview round then Punjab University जो C-U-C-E-T की नाम से एक एक्जाम करवाते है in the month of June जो follow up होता है by an interview So I hope आपको ये वीडियो यूस्फुल लगी होगी for any queries आप लॉगाउं कर सकते हैं www.ametechnologies.com पर या www.educations.in पर for free career counseling आप हमें mail भी कर सकते हैं अपने questions, अपनी doubts, अपनी queries या फिर आप हमें visit भी कर सकते हैं या आप हमें in given numbers पर contact कर सकते हैं Thank you